एक विशे जानकारी के लिए मैं आपके साबने उपस्तित हुआ हूँ ये देख लें ये सेमल का पेड़ है इसको संस्क्रद में सिंबल और सालमली बोलते हैं इसका बॉटेनिकल नाम है बॉमबेक्स सेईवा फूलों के आधार पर ये तीन प्रकार का होता है जिस पर ये कांटे होते हैं इस पर लाल फूल आते हो बहुत बड़ा फूल होता है जिसका प्रियोग शरीर को पुष्टी जैने के लिए किया जाता है और इस पर ये कांटे होते हैं इसकी लंबाई 30 फूल से ज़्यादा नहीं होती है लेकिन सफेद और पीले फूल वाला की लंबाई सक्तर से अच्चे फूल ये प्रेता होती है और उस पर ये कांटे नहीं होते तो मित्रो आज में बताने आया हूँ सेमल की मूसली का पाउडर आपको क्या फायदा कर सकता है और तो आप दूसरा में दिखाने जा रहा हूँ आपको और मित्रो यह है जो बड़ा पेड देख रहे हैं आप यह पीले फूल वाला है और इसका फूल छोटा होता है इस पर कांटे नहीं होते हैं और मित्रो यह है सफेद फूल वाला इसका भी फूल छोटा होता है देख लें इस पर भी कांटे होते नहीं है कि वह लाल फूल वाले पर होते हैं अब मैं देखाऊंगा आपको मूसली किस कितने महिने के पेड की मूसली लेनी चाहिए तो मित्रो यह है एक साल का सेमल का पौधा है देखें नीचे तक दिखाता हूँ इसको मैं आपको तो छे महिने से लेके दो साल तक के पौधे की जड़का प्रियोग पाउडर बनाने में काम आता है इस तरह यह बड़े जो कम से कम दददश साल पुराने हैं इनकी जड़का कोई फाइदा नहीं होता इस तरह के यह लगवा एक साल पुराना है और एक और छोटा दिखाता हूँ देखिए यह दो महिने पुराना है अभी अभी उगा है शड़क के किनारे पर है तो मैं दिखा रहा हूँ इसको यह भी सेमल के पौदे हैं बड़े बड़े हो गए थे लेकर मुनिस्पर्टी वाले काट के चले गए हैं देखो यह और यह छे बहीने पुराने हैं इस तरह की जड़ सबसे ज़्यादा अच्छी होती है पौदर बनाने के लिए तो मित्रों 6 महीने से लेकर 2 साल तक के पौदे की जड़ निकाल लें और यह जहां पर पेड होते हैं वहां पर शड़कों के किनारे उगे रहते हैं तो इस तरह की जड़ निकाल कर पानी से दोकर गरम पानी में एक बार जरू उबालें اور छोटे-छोटे तुकडे करके उसे सुखा लें और पाउडर बना लें इसकी मात्रा लेनी है 3 ग्राम सुभे 200 ग्राम दूद के साथ ग्रम दूद के साथ और शाम को 5 से 6 बजे 3 ग्राम अगर आपकी सारी रिक बनावट अच्छी है और आप अच्छे तकड़े पहलवान है तो इसकी मात्रा 5 ग्राम सुभे और शाम को ली जा सकती है इसका प्रियोग कम से कम 40 दिन करके देख लें बहुत फाइदे मंद होगा और ये कामोद भी पक है और पुष्ट कारक है सरीर के अंग अंग में जान डाल देगा ये ऐसा पौदा है सेमल की का पौदा सेमल की मूसल का मैं प्रियोग बताया है आप इसका प्रियोग कर सकते सीदा सादा सरल उपाए मैंने बताया है आप अबस करें मित्रो ये मेरा चेनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें मित्रों एक बात और बता देता हूँ इसका बहुत सारी कंपनी आयर्वेदिक कंपनी इसका पाउडर 200 ग्राम पैकेट में बेशती हैं और डिब्बे में भी बेशती है अगर आप नहीं बनाना चाहते बनाने में तकलीफ है तो वहां से ले सकते हैं इसका ज़्यादा मेहगा नहीं है 100 ग्राम का पैकेट 30 रुपे का कोई 20 रुपे का भी बेशता है आप ले सकते हैं नमस्कार